तो कैसी है पब्लिक, I hope आपके क्वारंटाइन के डेज अच्छे से जा रहे हैं, कुछ क्रिएटिव कर रहे हो। इंटरनेट में ये वाला वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल जा रहा है जिसमें एक फल बेचने वाला मुस्लिम आदमी अपने मुंह से लार या सलाइवा को निकाल के फलों पे लगा के उसे इन्फेक्ट कर रहा है। तो सबसे पहले वीडियो पे नज़र मारते हैं और फिर बात करते हैं। ध्यान से देख लिया तो इस वीडियो को किसी देसी मोजितो भाई साहब ने किसी दीपक नामदेव के टिकटॉक अकाउंट के वीडियो को अपने ट्विटर पे शेयर किया और इसके बाद तो भाई बवाल मच गया। B J P members, B J P supporters ने दे धनाधन ट्वीट मारे हैं इस पर और इसको तेरह हज़ार से भी ज़्यादा रीट्वीट मिल चुके हैं। तो लोगों को विश्वास हो चुका है कि ये एक बंदा जो corona virus फैला रहा है। ना वीडियो में एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा क्लैरिटी से दिख रही कि हाँ, वो बंदा अपना लार निकाल के फलों पे लगा के उसे इन्फेक्ट कर रहा है। अब बात आती है कि वीडियो कब की है और कहाँ की है। तो वीडियो एक्चुअली में है फरवरी सोलह दो हज़ार बीस की और ये है रायसेन शहर का एम पी में। जो बंदा फल बेच रहा है उसका नाम है शेरू खान और जिस बंदे ने इस वीडियो को एक्चुअली में शूट किया था उसका नाम है बोधराज टिपट्टा। तो बोधराज टिपट्टा भाई साहब ने जैसे ही वीडियो शूट किया उन्होंने जाके पुलिस में बताया और पुलिस ने उनके अगेंस्ट में एफ I R launch कर दिया है two sixty nine, two sixty I P C section two sixty nine and two seventy के अंडर, और भाई साहब को सज़ा भी हो चुकी है। और जब इस बारे में रायसेन शहर के एस पी मोनिका शुक्ला से बात की गई, जी से बात की गई, तो उन्होंने ये बताया कि हाँ, ऐसा केस रजिस्टर हुआ था जहाँ पे इस तरह के इंसिडेंट हुए थे, फल बेचने वाले ने लार लगा के फल को गंदा करने की कोशिश की थी, बट ये चीज़ अब सेटल हो चुकी है और रायसेन शहर में अभी तक किसी भी तरह का corona virus positive case नहीं मिला है। पर हमारे लोगों के जी में तो चुल मची रहती है, उनको तो कोई भी कम्युनल वीडियो शेयर करना है। कल को यही वीडियो आसाम में आएगा, कोई उसके ऊपर टैग लिख देगा कि ये आसाम के ऑन इस शहर का बंदा है जो ये कर रहा है, और फिर हम लोग दंगे कर देंगे। हम लोग का क्या है, हम तो गधे हैं। तो अगर अभी किसी के दिमाग में ये चले कि उसने ऐसा किया ही क्यों, तो इसका एग्जैक्टली किसी के पास कोई आंसर नहीं है। बट उनकी बेटी ने एक वीडियो मैसेज के थ्रू ये बोला था कि उनके पापा को किसी तरह का मेंटल प्रॉब्लम है, जो कि वो हर वक्त पैसे गिनने का आदत की तरह दिखाते रहते हैं, पैसे गिन रहे ऐसा लगता है उनको, और वो फलों को भी एज मनी गिन रहे थे। तो ये उतना ज़्यादा लॉजिकल भी नहीं लग रहा है, बट इस चीज़ को प्रूव करने के लिए भी कोई एविडेंस नहीं है। पर जो भी हो, ये वीडियो फरवरी सोलह में शूट हुआ था, उनके अगेंस्ट में एफ I R launch हो चुका है, उनके उनको सज़ा भी मिल चुकी है। और अगर ये वीडियो आपको कोई भी दिखा के बोला है रिसेंट वीडियो है, आजकल का वीडियो है, corona virus फैला रहे हैं, ऑल that nonsense आपसे बोलता है, आपके शहर का वीडियो है तब बताता है, उसके मुंह पे तमाचा मारो और उसे बताओ सच्चाई क्या है।
In order to prove my point, video के एंड में रायसेन के एस पी का वीडियो रहेगा जहाँ पे उन्होंने खुद बोला है वो सारी चीज़ें। तो वीडियो एंड होने के बाद वो वीडियो देख लेना अगर जी करे तो, और कुछ हो नहीं होगा तो डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक मिल जाएंगे आपको, वहाँ पे जाके पढ़ लेना। और आपको अगर किसी भी वीडियो पे डाउट होता है तो मेरा इंस्टाग्राम हैंडल भी नीचे रहेगा, मतलब don't believe का, तो आप उस वीडियो को हमें भेजिए, हम उसे डबल चेक करके आपको सही इन्फॉर्मेशन दे देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना और मैक्सिमम लोगों तक इस वीडियो को पहुंचा देना, और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो और आप fake news से दूर रहो। मैं मिलता हूँ आपसे इन the next video, तब तक ख्याल रखो, fake news से दूर रहो और अपने घर में रहना ताकि स्प्रेड ना हो वायरस। See you.
Ma'am यार वीडियो सोशल मीडिया में वायरल हो रहा है फलों को बेचने वाला, क्या है ये पूरा मामला?
कुछ व्हाट्सएप ग्रुपों पर और फेसबुक पर एक वीडियो वायरल हो रहा है, ये आज ही हमारे संज्ञान में आया तो जांच से पता चला ये काफ़ी पुराना वीडियो है, मगर इनमें जो उल्लेखित तथ्यों की जांच की जा रही है, मैंने मामला थाना प्रभारी को दे दिया है और इसमें हम वैधानिक कार्रवाई कर रहे हैं। इसमें डरने की कोई बात नहीं है। मेरा आप सभी से, रायसेन जिले की जनता से अनुरोध है कि कृपया लॉकडाउन के नियमों का पालन करें। हमारे रायसेन शहर में आज तारीख तक कोई भी इस प्रकार की शिकायत नहीं आई है।
साथ ही कोरोना से बचाव के लिए।
कोरोना से बचाव के लिए आप अपने घर में रहें, जब जहां आवश्यक हो वहीं आप घर से बाहर निकलें तथा साथ ही इस समय का सदुपयोग अपने परिवार के साथ करें। भिन्न प्रकार के कई बार सोशल मीडिया में एक दूसरे के बारे में, धर्मों के बारे में लोग बाग भ्रामक जानकारी डालते हैं, इससे भी हमें बचना चाहिए। हमारा सारा समय कोरोना के बचाव में समाज द्वारा क्या बेहतर हो सकता है इसमें लगाएं। रायसेन की पुलिस, रायसेन प्रशासन और रायसेन की चिकित्सीय स्टाफ आपके साथ है और हमें आपका सहयोग चाहिए।